सत नाम सत साहिब आज कल बहुत परसन उठते हैं कि कल के उतार कौन है, कब आएगा, कैसा है इस बारे में जराग गहराई से सोचते हैं कि हम आज से पहले वाले भविश्य वक्ताओ या उतारों नहीं उसके विश्य में क्या कहा है अब बाइबिल का यदि अध्यन करते हैं तो वहाँ पर कई बार सामने आता है कि जिसके आखे हो वह देख लें और जिसके कान हो वह सुन लें इसका क्या भावार्थ है या वह क्या समझाना चाते थे जिसस सुष टाइम ऐसा क्या करके आजकल से भी को यानि पूरे संसार के व्यक्तियों को एक आसा है कि दसवा अवतार कल की या सेकेंड कमिंग जिसस इमाम मेंदी मैत्रे बोध जो आने वाला है तो इस तरह के परसन होते है कि कल की अवतार कब आएगा कि वह कैसे होंगे और वह किस तरह से अपने कारियों को अंजाम देंगे या किस तरह के कारियों करेंगे यह बता पाना मुश्किल है क्योंकि जो अवतार होगा वह उसी मालिक में मिला हुआ होगा आर्थात महा सूरत और सबद का योग होगा आत्मा और परमात्मा का मिलन महापर होगा उसी के समान उसके गुण होगे यानि जहाँ पर अनहद नादिया, नाद ब्रहम या सबद धुन पर कट हो जाती है सैसरार चक्र में पहुंच करके तो उसके गुण उस मालिक के समान हो जाते है सबी सद गुणों को अउत्रण उसके कारियों में होगा यानि जो एक पुरूस होगा, महापुरूस होगा उसके कारियों में सबी सद गुणों का उत्रण होगा सैयम, चमा, संतोस, विवेक और विनमरतागा आदी अब जो अवतार आ रहा है वैं सारे संसार से बुराय को खत्म करके आडंबर वैं पाखंड वाद को खत्म करके एक सच्चाई यानि जो पुरातन सच्चाई है सनातन सच्चाई है और हमारे सभी धरम गरंतों में लिखी हुए उसी सच्चाई को सभी के सामने परकट करे सब्सक्राइब और अपनी पूजा ना करवाकर यानि आज कल क्या हो रहा है कि हम जितने भी अवतार आये हैं हम सभी उन्हीं अवतारों की पूजा कर रहे हैं और उसे एक मालिक को भूल गए हैं जिसने उन अवतारों को भेजा है तो क्या है कि वह अपनी पूजाना करवाकर उस एद्रश्य निराकार मालिक से मिलने की पूरी विधी बताएगा यदि वह यह क्या देगा कि वही कल क्या उतार है सेकेंड कमिंग जीसस है तो आप लोग स्वयमंदाया लगा सकते हैं कि लोग बाग उस एक एद्रश्य सक्ति को छोड़ करके भूल करके उसी के पीछे हो लेंगे क्योंकि चमतकार या सोर्टकट मालना अधिक लोग चाते हैं तो लोग उस प्रम स्था को छोड़ कर उस एक व्यक्ति को ही पुज्य मानने लगेंगे और इस तरह से जो उसका कारिया है अडंबर व्यपाखंड वाद को खत्म करके सत्य की अस्थापना करना या नि सत्यूक की अस्थापना करना उसमें बाधा आ जाएगी दूसरी बात उस महान व्यक्ति या महान पुरूज को स्वैम भी मुक्ति पानी है यदि वह अपनी पूजार यह कहेगा कि मैं वही हूं तो उसे मुक्ति मिलना है संभव हो जाता है क्योंकि महां करमो का फल जूड़ जाएगा और करमो का फल पाने के लिए जनम्मरण का चक में पढ़ना पड़ेगा तो उससे मुक्ति पानी थोड़े सी कठिन होती है तो उनको स्वैम भी मुक्त होना है मोक्स हिंदु द्रह में मोक्स कहते हैं बहुत द्रह में निर्वान कहते हैं और इसाइद्रह में अनंत जीवन कहते हैं इसी को इसलाम द्रह में आखिरत सुदा कहते हैं तो वह यह नहीं बताएगा कि वही कल की अवतार है या सेकंड कमिंग जीसस है अब साधान व्यक्तियों को कैसे पता चले कि वही अवतार है अमुक व्यक्तिय अवतार है बाइबिल में जीसस ने कई बार कहा है बहुत बार कहा है कि जिसके आंके हो वह देखे और जिस जब अपने आखों से देख लेते हैं या अपने कानों से उसको सुन लेते हैं जैसे कोई गाना बहुत अच्छा लग रहा हैनि दूसरे व्यक्ति को अच्छा लगा है और वह आपसे आकर कहें कि वह अच्छा है तो तब तक आप उस पर पूर्ण विश्वास नहीं कर लेते, जब तक आप श्यमना सुन लेते हों, जब तक अपने कानों से नहीं सुन लेते, तब तक विश्वास करना एसंभावसा लगता है, जिसस इस्वर पूतरते अर्थत जिसस के माता पिता की सरीर में सबद रूपी या नाद आए थे और जिसेस के सरीर में भी सबद धुन होली गोस्ट वर्ड ओफ लोगोस नाद ब्रहम का उत्रण हुआ था अब हर जगह यह नहीं बताना चाहते थे कि मैं अवतार हूं मैं पैगंबर हूं क्योंकि अवतार को कारिया अवतार के कारिया उनकी वानी भासा साधन मनुस् सबी कारिया निसकामभाव से होते हैं और प्रेम पोन उनका व्यावार व्या भासा होती है तबी उन्होंने बाइबिल में काया कि जिसके आँक हो वह देखे और जिसके कान हो वह सुने ले अब स्वेम देखो और पर्खो की सामने कौन है उसके कारिया व्यावार निसकामभ देखें एक साधान व्यक्ति के हाथ में यदि हीरा आ जाए तो वह उसको पत्थर समझ कर फैक देगा और वही पत्थर यदि जोहरी के हाथों में आ जाए तो वह हीरा समझ कर मुल्यावान वस्तु प्राप्त कर लेता है और यदि आपको कोई कहे कि मैं वही व्यक्ति हूँ या वही हूँ तो नहीं समझेंगे और जो उसको समझने लायक हैं उसको समझाने की या बताने की उसको जरूरत नहीं है इसलिए सभी साधक गणों से निवेदन है कि अपनी प्रकने की सक्ति पहचानने की सक्ति को बढ़ाएं कभी मौका हाथ से ना निकल जाए दूसरा उधारन है यदि किसी कम्प्योटर में कोई ख़राबी है हाड़ वेर कोई ख़राब हो गया है तो उस समस्य को एक इंजेनियर यानि एक विशेश इंजेनियर ही समझ सकता है नहीं कि साधान उसको चलाने वाला ओपरेटर नहीं समझ सकता है या उस समस्या को ठीक नहीं कर सकता है तो हम सभी को अपनी पार की सक्ति बढ़ानी चाहिए और उस मालिक की यानि जो सद्गुन है उनको अपनाना चाहिए जिससे कि हम सामने वाले को समझ सके कि वह कौन है तो समय बहुत कम है अपने जीवन को सफल करें सतनाम सतसाइब